1962 इंडो चाइना का युद्ध चल रहा था और पहली बार NCC कैडेट्स को बॉर्डर पे उतार दिया गया था। एस्पिरेंट्स नमस्कार, स्वागत है त्रिशूल डिफेंस एकेडमी के यूट्यूब चैनल पे। आज मैं बात करूंगा NCC के क्या फ़ायदे हैं, इंपॉर्टेंस ऑफ ज्वाइनिंग NCC. मैं बात कर रहा हूं 1962 की। ये वो टाइम है जब ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी बनी थी और इसलिए बनी थी क्योंकि चाइना के युद्ध में एक चौथाई अरुणाचल प्रदेश हम हार गए थे और चाइनीज़ सोल्जर्स एंड ऑफिसर्स की तादाद बहुत ज़्यादा थी, हम लोग बहुत कम थे और भारत को रियलाइज़ हुआ और तुरंत भारत ने ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी बनाई, भारत ने NCC कैडेट्स को बॉर्डर पे उतारा और 1962 में एक बिल पास किया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कि आपातकालीन स्थिति में NCC को रिजर्व फोर्स के तौर पे इस्तेमाल करेंगे। कभी खुदा ना खास्ता अगर जंग हो जाए और हमारे पास सैनिक कम हो जाए तो NCC को हम यूज़ करेंगे। NCC यानी कि नेशनल कैडेट कॉर्प्स को हम यूज़ करेंगे। एस्पिरेंट्स, मैं आपको यहाँ भी ये भी बता दूं कि 1962 से 1965 तक NCC ट्रेनिंग कंपलसरी थी भारत में। जी हाँ, कुछ ऐसे देश हैं जहां मिलिट्री ट्रेनिंग कंपलसरी है, उसमें से सिंगापुर एक है, ऑस्ट्रिया एक है। ऐसे ही भारत में भी उन दिनों 1962 से 1965 तक कंपलसरी NCC ट्रेनिंग हर एक यूथ के लिए कर दी गई थी। प्रत्येक शनिवार, प्रत्येक रविवार को पूरे हिंदुस्तान के जितने 16 से 21 साल के लड़के हुआ करते थे उनको NCC की ट्रेनिंग कंपलसरी कर दी गई थी। फिर धीरे धीरे युद्ध खत्म हुआ और NCC ने ये कंपलसरी ट्रेनिंग ख़त्म कर दी गई। लेकिन 1962 ये एक ऐसा ऐतिहासिक साल है जब NCC कैडेट्स की बड़ी मदद मिली थी भारतीय फौज को और उसी दिन से इंडियन आर्म्ड फोर्सेस में NCC के लिए एक अलग इज्जत बन गई। जी, नेशनल कैडेट कॉर्प्स इस मोटिव से बना था। मेन एम अगर NCC की बात करें तो मेन एम NCC का था कि ऐसे यूथ बनाए जो मोटिवेटेड रहें, जिनके अंदर लीडरशिप स्किल्स हों, जो ऑर्गेनाइज्ड हों, ट्रेंड हों और फौज में जाने के लिए एक रास्ता बना दिया था।
NCC को ज्वाइन करने के लिए आज की तारीख में दो तरीके हैं, एक जूनियर विंग, एक सीनियर विंग। ऐसा कुछ भी नहीं है कि NCC सिर्फ लड़कों के लिए, NCC लड़के एवं लड़कियों के दोनों के लिए है। Army wing, air wing, naval wing, तीनों विंग्स हैं। अब जो जूनियर विंग है वो स्कूल के लिए होता है, मिनिमम एज 13 साल, 2 साल के लिए होता है और इसे जेडी भी बोलते हैं, जूनियर डिवीजन। मैक्सिमम 2 साल के लिए कैंडिडेट्स ज्वाइन करते हैं। आमतौर पे 10th के बाद ये कैंडिडेट्स ज्वाइन करते हैं 11th और 12th के लिए। जो एसडी है, एसडीए की मैक्सिमम एज 26 साल है। एसडी को सीनियर डिवीजन भी बोला जाता है। सीनियर डिवीजन 3 साल के लिए होता है और इन 3 सालों में NCC कैडेट्स को अलग अलग सर्टिफिकेशन मिलता है, जैसे NCC A certificate, NCC B certificate, NCC C certificate. तीनों सर्टिफिकेट्स के अपने महत्व हैं। एसडी में जब कैंडिडेट NCC करता है तो उसको अलग अलग कैंप्स अटेंड करने का मौका मिलता है, एक्सपोजर मिलता है, अलग अलग कैंडिडेट्स के साथ समय व्यतीत करते हैं, एक ग्रुप में रहने की आदत, ग्रुप में काम करने की आदत, लीडरशिप स्किल्स, इस तरीके की क्वालिटीज़ खुद से डेवलप होती हैं। ये एक NCC का महत्व है। NCC आपको एक्सपोजर देता है रिपब्लिक डे परेड में पार्टिसिपेट करने का, NCC आपको एक्सपोजर देता है बाहर के देशों की यूथ एक्सचेंज के थ्रू बाहर के देशों में जाना, वहाँ का कल्चर सीखना। अपने आप में NCC बहुत बड़ी एक ऑर्गेनाइजेशन है। बात करें NCC के सर्टिफिकेट्स की, तो जैसे कि मैं बता रहा था, NCC के 3 सर्टिफिकेट्स होते हैं। NCC के ए सर्टिफिकेट, बी सर्टिफिकेट और सी सर्टिफिकेट। तीनों सर्टिफिकेट्स के अपने अपने महत्व हैं। तीनों सर्टिफिकेट्स का कहीं ना कहीं फौज में योगदान है। NCC C certificate बहुत चर्चित एंट्री है जिसके थ्रू कैंडिडेट्स फौज को ज्वाइन कर सकते हैं। एक डायरेक्ट एंट्री है जिसे NCC special entry short service commission कहते हैं। इसमें जो वैकेंसीज होती हैं वो लगभग 55 वैकेंसीज होती हैं। 50 वैकेंसीज लड़कों के लिए, 5 वैकेंसीज फीमेल्स के लिए, और सीधे ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकेडमी चेन्नई एवं एयरफोर्स अकेडमी हैदराबाद जाने का मौका मिलता है, पर शर्त ये SSB interviews clear हो। वहीं CDS के थ्रू भी लड़कों के लिए NCC C certificate का एक फिक्स्ड नंबर ऑफ सीट्स होती हैं। इंडियन मिलिट्री एकेडमी के लिए 13 से 15 सीटें और इंडियन नेवल एकेडमी के लिए 5 से 8 सीटें।
अगर आप अभी तो अग्निवीर आ गया, बट पहले जब जवान आर्मी में हुआ करते थे तो आर्मी ए सर्टिफिकेट की वजह से NCC ए सर्टिफिकेट के लिए आपको +5 मार्क्स मिलते थे, बी सर्टिफिकेट के लिए +10 मार्क्स, और सी सर्टिफिकेट से आपको डायरेक्ट किसी प्रकार का कोई रिटन टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं थी, डायरेक्ट फिजिकल दीजिए और जवान बन जाइए। ना ही फौज में प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस जैसे रिलायंस, जैसे कॉग्निजेंट, जैसे इन्फोसिस, आज सारे सिक्योरिटी ऑफिसर्स कहीं ना कहीं NCC बैकग्राउंड के NCC सी सर्टिफिकेट में हैं। पैरामिलिट्री फोर्सेस में 2 से 10 बोनस पॉइंट्स मिलते हैं NCC C certificate holders को। Department of telecommunication, government of India, Indian Oil, government of India का PSU, इन सब में NCC का एक स्पेशल कोटा है। CRPF, CISF यानी कि असिस्टेंट कमांडेंट बनने के लिए अगर आप पैरामिलिट्री फोर्सेस में जाना चाहते हैं तो वो उसमें भी आपको NCC C certificate आपका फ़ायदेमंद है। स्टेट गवर्नमेंट्स में, इंडस्ट्रीज़ में, हर जगह NCC का आपको फ़ायदा मिलता है। NCC join करने से आपके अंदर डिसिप्लिन आता है, NCC join करने से आपका मोटिवेशन बढ़ता है, आपके अंदर लीडरशिप स्किल्स आते हैं। एस्पिरेंट्स, NCC एक रास्ता है जो आपको मौका देता है फौज में सर्व करने का। इस मौके का फ़ायदा उठाएं, अपने स्कूलों में NCC join करें। अगर आपके स्कूलों में NCC नहीं है तो हर जगह पे NCC centres हैं, वहाँ पे जाएं, बताएं कि आप JD junior division join करना चाहते हैं या सीनियर डिवीज़न ज्वाइन करना चाहते हैं, और अगर आपका NCC में हो जाता है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि अगर आपके स्कूल में NCC नहीं है तो आप ज्वाइन नहीं कर सकते, आप किसी और स्कूल्स में भी जा सकते हैं, पर शर्त ये वहाँ के कमांडिंग ऑफिसर आपको अलाउ करें, क्योंकि हर स्कूल में एक पर्टिकुलर नंबर ऑफ सीट्स होती हैं और वो सीट्स अगर स्कूल यूज़ कर लेगा तो आपके लिए अपॉर्चुनिटी नहीं होगी। इसलिए एस्पिरेंट्स NCC के नियरेस्ट हेडक्वार्टर्स जाएं और NCC का एक हिस्सा बनें। ऐसी एक्साइटिंग वीडियोस के लिए Trishul Defence Academy चैनल को सब्सक्राइब करें एवं अगर ये वीडियो पसंद आई तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक वीडियो ज़रूर पहुंचाएं। Thank you. जय हिंद।
अब डिफेंस एग्जाम क्रैक करना हुआ और भी आसान। Trishul Defence Academy लेकर आए हैं बिल्कुल ही एडवांस लर्निंग ऐप। तो आज ही ज्वाइन करें और स्टार्ट करें अपनी ऑनलाइन क्लासेस।